नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। यहाँ बात भारतीय कंपनी की नहीं करने वाला हूं, यहाँ बात करने वाला हूं अमेरिका की कंपनी के बारे में। और काफी इंपॉर्टेंट है आपको यह समझना कि किस हिसाब से चीजें एक साथ घूम सकती हैं किसी के लिए भी। और इसीलिए मैं अपनी वीडियोस में ज्यादातर आपसे कहता हूं कि रिस्क मैनेजमेंट, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट पे जरूर ध्यान दीजिए। कभी भी एक सेक्टर, एक स्टॉक में अपनी पोर्टफोलियो का इतना बड़ा हिस्सा मत लगाना कि अगर उस सेक्टर या उस स्टॉक में कोई प्रॉब्लम आती है तो आपका पैसा डूबने के चांसेस बढ़ जाएं। एक छोटी सी बात ही बोलूंगा, एक बहुत बड़ी कहानी है स्टॉक मार्केट में जहां पे लोग कहते हैं कि हमें पीछे का कितना बड़ा पास्ट रिकॉर्ड देखना चाहिए। आई थिंक विजय केडिया साहब ने एक रील वायरल हुई थी, शॉर्ट वायरल हुआ था, जहां पे उनसे भी यही पूछा था, विजय केडिया साहब थे या कोई और, मुझे एग्जैक्टली नाम नहीं पता है तो मैं बताना चाहूंगा। तो उन्होंने कहा था कि पास्ट रिकॉर्ड से क्या लेना देना है, आप <clears throat> पास्ट रिकॉर्ड देख तो सकते हो, उसको लेकर प्रिडिक्ट भी कर सकते हो, लेकिन मेन है आपका कंपनी क्या कर रही है, आगे क्या कर सकती है और मैनेजमेंट कैसा है, ये चीजें इंपॉर्टेंट हैं। और इसको देखने के बावजूद भी ना आप मैनेजमेंट जरूर रखिए, अपनी पोर्टफोलियो का एक चुना हुआ हिस्सा ही लगाओ किसी कंपनी में। सत्यम कंप्यूटर्स का नाम बहुत सारे नए निवेशकों ने नहीं सुना होगा, ये बहुत बड़ी IT कंपनी थी, 10 साल तक का इनका ट्रैक रिकॉर्ड था और क्या हुआ, स्कैम कर गया, फ्रॉड कर गया। एट द एंड टेक महिना, टेक महिंद्रा ने वो सत्यम कंप्यूटर्स खरीदा था, खत्म हो गई थी कंपनी, निवेशकों के साथ स्कैम हुआ था। तो पास्ट रिकॉर्ड नहीं, आपको पता ही नहीं है कल कंपनी में क्या डेवलपमेंट हो जाए। कोई टाटा ग्रुप तो है नहीं कि कभी कुछ नहीं हो सकती गड़बड़ी, कभी खत्म नहीं होगी, कभी भी कुछ भी हो सकता है। तो हमें इस हिसाब से अपनी पोर्टफोलियो बैलेंस करनी चाहिए कि कुछ हो भी जाए ना, मेरे को फर्क नहीं पड़ता। समझ रहे हो बात को? ये इसीलिए मैं आपसे कहता हूं, एक स्टॉक में आप अपनी पोर्टफोलियो का 5 से 7% और मैक्सिमम 10% तक दे दो, इससे ज्यादा नहीं। सिंपल। ये फॉर्मूला लोगों को जल्दी से समझ में आता ही नहीं है, क्योंकि हम सबकी भूख बहुत बढ़ चुकी है, हम सबको ज्यादा पैसा कमाना है एक साथ, और इसीलिए ज्यादातर लोग निवेश में लॉस भी खा जाते हैं। समझने की कोशिश करो, जिस दिन समझोगे बहुत अच्छा रहेगा। मेरे से कितने लोग कहते हैं कि भाई मैंने इतना पैसा लगा रखा है इसमें, बहुत अच्छी बात है, लेकिन इतना पैसा लगाया है, बाकी का पैसा और कहां लगा हुआ है? नहीं भैया हमारे पास तो इतना ही है। अरे तो इसको बांटो ना, कल को कुछ दिक्कत आ जाए इस सेक्टर में, खत्म नहीं हो रहा लेकिन सेक्टर में प्रॉब्लम आ जाए, वो तो हो सकता है ना। तो बांटना बहुत जरूरी है, डाइवर्सिफिकेशन। वॉरेन बफे जी का एक क्विट है जहां पे वो कहते हैं कि don't put your all eggs in one basket. ये, ये तो बहुत फेमस है, आप सभी को अच्छे से पता होगा। <clears throat> तो ये मोटिवेट नहीं करता हूं मैं, कुछ असलियत है बाजार की जो आपके साथ रखता हूं ताकि आप अपने आप को सही राह पे लेके जा सको। अब आ जाता हूं मैं जो खबर आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। टेस्ला, सब लोग जानते हो इसका नाम, ऐसा कोई भी नहीं होगा जो वीडियो देख रहा होगा नहीं जानता होगा। ये सबसे बड़ी ऑटोमेकर है इस समय, सबसे बड़ी। बाकी की आप फोर्ड, मारुति और ये मिला भी दोगे ना, सबका कंबाइंड कर दोगे ना, आसपास भी नहीं पहुंचते इसके, समझ रहे हो। इसका अकेले का इतना बड़ा मार्केट कैप है। इस कंपनी का शेयर कर 12% Crash हुआ है, और क्यों हुआ है उसको तो बताऊंगा। और 12% जो Crash हुआ है सिंगल डे में 80 बिलियन डॉलर का मार्केट कैप साफ। 80 बिलियन डॉलर पता है कितना होता है? ऑलमोस्ट साढ़े छह से सात लाख करोड़। भारत की इतनी बड़ी कंपनियां हैं, समझ रहे हो। पूरा मार्केट कैप लोगे ना, विप्रो जैसी दो कंपनियां ढह गई एक दिन में, इतना बड़ा मार्केट कैप खत्म हो गया। बात केवल यहीं खत्म नहीं होती है। अगर एक महीने का ट्रैक रिकॉर्ड देखूं ना, बीते एक महीने का, तो 210 बिलियन डॉलर का मार्केट कैप साफ हो चुका है। किसका? इसका, टेस्ला का। अब ऐसा क्यों हो रहा है इसको समझिए। टेस्ला जिसने मल्टी बैगर रिटर्न्स दिए अपने निवेशकों को, उसमें प्रॉब्लम चल रही है। तो प्रॉब्लम कभी भी कहीं भी आ सकती है, डाइवर्सिफिकेशन होना बहुत जरूरी है। ये सीख है। टेस्ला में आपका मेरा किसी का निवेश नहीं है, मुझे पता है अच्छे से, लेकिन सीख हमें यहां से भी मिल सकती है। तो ये भी स्टॉक ही है, तो ये भी स्टॉक मार्केट का एक पार्ट, दिग्गज है, लीडर है। तो सीखो जितना समझ सकते हो, समझो चीजों को। इस कंपनी में प्रॉब्लम यह आ रही है, कंपनी अपनी गाड़ियों के दाम कट कर रही है, घटा रही है, मार्जिन्स पे इंपैक्ट पड़ रहा है, और उसके बावजूद भी सेल्स में स्लो डाउन देखने को मिल रहा है, यानी सेल कम हो रही है और प्राइस भी घटा रही है कंपनी की। सेल अब तो बढ़ जाए लेकिन फिर भी नहीं बढ़ रही। तो ये सारी चीजें हैं जो बाजार को बिल्कुल पसंद नहीं आ रही हैं और मार्केट हैवी पिटाई मार रहा है इस स्टॉक पे। तो आपको सिर्फ और सिर्फ अपनी पोर्टफोलियो बैलेंस रखनी चाहिए, मैनेजमेंट हमेशा ध्यान में रखना चाहिए, रिस्क प्रोफाइल हमेशा चेक करना चाहिए, सरप्लस जरूर रखना चाहिए। मैं बहुत वीडियोस में कहता हूं, स्पेशली इस तरीके के मार्केट में, एक बार को कोई मार्केट Crash हो तो वहां तो मैं हिम्मत दूं, मोटिवेशन दूं, रुके रहो और लगाओ, लेकिन इस मार्केट में तो मैं सिर्फ यही कह सकता हूं, सरप्लस रखो अपने पास, पैसा होना चाहिए बस। यदि मेरी तरफ से आपके लिए एक वीडियो, होप आपको सारी जानकारी पसंद आई होगी। Thank You So Much For Watching This Video. Have a great day guys.